हेलो फ्रेंड्स, इस पार्टिकुलर वीडियो में मैं आईपीओ से रिलेटेड बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का आंसर देने वाला हूं। तो ये वीडियो अंत तक देखना मत भूलिए। तो पहले ये समझेंगे कि क्वेश्चंस क्या है। तो आ, होता क्या है कि आप आईपीओ के लिए अप्लाई किए, राइट। आईपीओ के लिए अप्लाई करने के बाद यूपीआई के थ्रू मान लीजिए अप्लाई किए, बट आपको नोटिफिकेशन नहीं मिला, तो आप क्या करेंगे, आप दोबारा से अप्लाई करेंगे। तो आपने क्या किया कि नोटिफिकेशन नहीं मिला, mandate notification, mandate request approve करने के लिए करने के लिए तो आपने दोबारा से अप्लाई किया उसको कैंसिल करके। तो क्या किया आपने, कैंसिल कर दिया, फिर से अप्लाई किया, बट उसके बाद नोटिफिकेशन आया और नोटिफिकेशन आया तो आपने उसको अप्रूव कर दिया, फिर से अपना पिन कोड वगैरह डालकर अप्रूव कर दिया, क्योंकि आपको तो आईपीओ चाहिए, अप्लाई तो करना है। बट जैसे ही आपने अप्लाई किया तब आपको एहसास हुआ कि जो रिक्वेस्ट आया हुआ था मैंडेट का, वो तो कैंसिल आपने जो किया उसको आपने अप्रूव कर दिया, राइट। उसके बाद आप एक और नोटिफिकेशन आप ऑब्जर्व करेंगे, तो फिर आप क्या कर सकते हैं उस केस में। एक और नोटिफिकेशन आ रहा है मान लीजिए, तो इसका मतलब यह है कि आपने पहले जो अप्रूव किया था आईपीओ के लिए वो गलती से कर दिया, जो आपने कैंसिल कर दिया था ऑलरेडी। तो आप क्या किए कि दोबारा से जो है आपने अब दोबारा से मान लीजिए आपके पास दो ऑप्शन है। पहल, पहला ऑप्शन ये है कि अप्रूव करें या फिर छोड़ दें। तो आप अप्रूव ही करेंगे क्योंकि आईपीओ तो आपको अप्लाई करना है, तो आपने दोबारा से अप्रूव कर दिया। बट आपका क्वेश्चन ये है कि उसका क्या होगा, जो आपने कैंसिल कर दिया था उसका पैसा तो ब्लॉक हो गया। तो देखिए, सबसे पहले अगर कोई आईपीओ आप कैंसिल कर देते हैं, ठीक है, आप कैंसिल कर देते हैं, तो होना ये चाहिए कि उसका अमाउंट इंस्टेंटली और विद इन 24 आवर आपके वो अनहोल्ड हो रहना चाहिए। जब भी कोई IPO Cancelled करते हैं और उसके अगेंस्ट कोई पैसा अगर होल्ड है तो अनहोल्ड हो जाना चाहिए। टेक्निकली आइडियली ऐसा होना चाहिए। बट आपके केस में क्या हुआ, आपके केस में थोड़ा अलग हो चीज़ हुआ, आपने कैंसिल पहले किया और अमाउंट होल्ड उसके बाद किया। तो आ, तो फिर आपको क्या करना पड़ेगा, आपको पहले ये चेक करना पड़ेगा कि क्या सच में आपका अमाउंट ब्लॉक हुआ है। कैसे पता करेंगे, तो आपका बैंकिंग में जाना पड़ेगा, वहाँ पे नेट बैंकिंग यूज कर सकते हैं, मोबाइल बैंकिंग या फ़ोन बैंकिंग यूज कर कर सकते हैं। वहाँ पे कहीं ना कहीं होल्ड ट्रांजैक्शन डिटेल होगा, जहाँ पे आ, कोई ऐसा सेक्शन जहाँ पे आप जितना भी अमाउंट जब जब होल्ड हुआ है ना उसका ट्रांजैक्शन डिटेल आप चेक कर सकते हैं कि किस किस डेट को अमाउंट होल्ड हुआ था, कब कितना बजे किस डेट और टाइम में होल्ड हुआ था और किस डेट और टाइम को रिलीज कर दिया गया था। वहाँ पे आप पहले वेरीफाई कर लीजिए कि अमाउंट अभी भी ब्लॉक है या नहीं।
ठीक है, अगर अभी भी अमाउंट ब्लॉक है और आपने गलती से जो अप्लाई किया हुआ था, तो इस केस में क्या होगा कि आपको देखिए ये कब रिफंड मिलेगा, रिफंड तब नहीं मिलेगा, क्योंकि क्या होता है ना, आपने कैंसिल कर दिया, आपने मान लीजिए Zerodha, Upstox, Groww app, Angel Broking, जो भी एप्लीकेशन यूज कर रहे हैं, वहाँ पे आपने क्या किया, कैंसिल कर दिया, तो कैंसिल वहाँ पे किया है, लेकिन वो जो है रिक्वेस्ट वहाँ पे गया ही नहीं है कैंसिलेशन का, वहाँ पे अप्लाई हो गया है, राइट। मतलब आप कैंसिल करते हैं तो आइडियली क्या होना चाहिए कि ये रिक्वेस्ट जाना चाहिए उस आईपीओ के एप्लीकेशन में और वहाँ भी कैंसिल करना चाहिए, बट आपका एप्लीकेशन ब्रोकरेज एप्लीकेशन में कैंसिल कर दिए, बट ये वहाँ पे गया ही नहीं उसका रिक्वेस्ट। तो ये इशूज़ किसका है, तो ये इशूज़ है आपका ब्रोकर ऐप का। मतलब ब्रोकर ऐप में आप कैंसिल किए, उसका रिक्वेस्ट वहाँ तक गया ही नहीं, क्योंकि अगर वहाँ पे जाएगा तो अमाउंट अनहोल्ड होगा। तो फिर इस केस में आपको क्या करना पड़ेगा, क्योंकि होल्ड हो गया अमाउंट और अनहोल्ड भी नहीं हुआ, तो आपको इसका अमाउंट मिलेगा अलॉटमेंट डेट के बाद, जब सब सभी को जो है रिफंड मिलता है उसी समय रिफंड मिलेगा आपको। तो I hope कि आप समझ गए कब आपको रिफंड मिलेगा। तो अलॉटमेंट डेट के बाद जो जब सभी को मिलता है, मतलब जिसको आईपीओ मिला उसको शेयर मिल जाएगा, अलॉटमेंट हुआ, और जिसको नहीं अलॉटेड हुआ तो उसको फंड रिलीज कर दिया जाएगा। ये प्रक्रिया जब होता है उस समय आपका होल्डेड अमाउंट जो होल्ड हो गया है वहाँ पे मिलेगा, अदरवाइज इस पीरियड के दौरान आपका अमाउंट हो गया ब्लॉक और वो नहीं मिलेगा। आ, उसके बदले में क्या शेयर मिलने के चांसेस है? तो देखिए आपने पहले ही कैंसिल कर दिया तो उसका शेयर नहीं मिलेगा आपको, बट ये तो कैंसिल आपने किया तो वो तो हुआ ही नहीं कैंसिल ना, तो कैंसिल ही नहीं हुआ, मतलब इसको भी कंसीडर किया जाएगा, आप चाहें तो इसका भी आपको मिलेगा। मतलब जो जिसको आप कैंसिल कर दिए थे तो अलॉटमेंट में पूरा पूरा चांसेस है कि इसको भी कंसीडर किया जाएगा। अब मे भी मिल भी सकता है, नहीं भी मिल सकता है, बट इसको कंसीडर किया जाएगा। और अगर मान लीजिए शेयर नहीं मिला तो फिर आपको पैसा रिफंड मिलेगा, मतलब जो ब्लॉक हुआ था, जो होल्ड हुआ था, वो रिलीज कर दिया जाएगा, अनहोल्ड कर दिया जाएगा। तो I hope कि आपको आपको ये चीज़ समझ में आ गया। फिर भी अगर किसी प्रकार का, किसी भी प्रकार का अगर डाउट है आईपीओ से रिलेटेड तो डेफिनेटली आप प्ले लिस्ट चेक कर सकते हैं या फिर कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thank you, thank you for watching.